हेलो गाइस तो आप सबका स्वागत है मेरे चैनल simple thali में। तो आज मैं बच्चों की टिफ़िन के लिए एक रेसिपी आपसे शेयर कर रही हूँ, जो झटपट से 10 मिनट के अंदर बन जाती है। तो देखिए, यहाँ पे मैंने ले लिया है कद्दू और साथ ही में मैंने ले लिया है आटा। और ये कद्दू जो हमने लिया है, ये हमें पूरा यूज़ नहीं करना है, मैं इसमें से आधा ही कद्दू यूज़ करूँगी। और ये आटा है एक कटोरी और ये देखिए, ये गेहूँ का आटा है। तो अब मैं कद्दू को छील के और इसे कद्दूकश कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैं कद्दू को कद्दूकश कर लिया है और साथ ही में मैंने एक आलू लिया है, जिससे इसका टेस्ट और अच्छा हो जाएगा। तो ये आलू भी मैं इसमें ही घिस लूँगी और इसे इस तरह से मोटे वाले से भी आप घिस सकते हैं। और यहाँ देखिए कद्दू और आलू दोनों हमारा घिस चुका है। तो यहाँ पे मैं एक बर्तन ले रही हूँ, इसी के अंदर मैं गेहूँ का आटा जो हमने लिया था वो डाल देंगे। और साथ ही में मैंने देखिए जो कद्दू और आलू को घिस के लिया था उसमें से एकदम हल्का सा मैंने पानी निचोड़ा है, क्योंकि नहीं तो हमारा जो नाश्ता है वो थोड़ा सा पानी की वजह से काला हो जाएगा। एकदम हल्का सा आपको इसका पानी निचोड़ना है। और ये बच्चों के लिए बनाया तो इसमें हम मिर्ची तो नहीं डालेंगे, तो जो इस तरह से पास्ता मसाला मिलता है तो हम इसके अंदर एक छोटा सा चम्मच, देखिए इतनी छोटी सी चम्मच से मैं डाल दे रही हूँ, जिससे इसका स्वाद भी बढ़ जाएगा और हल्का सा ये चटपटा सा भी हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें ये मसाला डाल लेना है। आप मैगी मसाला भी डाल सकते हैं, साथ ही में मैं स्वाद अनुसार नमक भी डाल दूँगी। नमक आपको अपने हिसाब से डालना है। और इसे अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ देखिए मैं चलाते चलाते इसे मिक्स कर ले रही हूँ। और जब इसके अंदर पानी भी छूटेगा तो हमें इसके अंदर ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही हम इसे घोलेंगे। तो यहाँ देखिए मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ और इसके अंदर ज़्यादा पानी मत डालिए, नहीं तो जो कद्दू और आलू है दोनों भी पानी छोड़ेंगे तो ये ज़्यादा बैटर गीला हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने जो कप है जो आपको मैंने दिखाया उसी कप से मैंने एक कप पूरा पानी डाल लिया है। तो इस तरह से हमारा गाढ़ा सा बैटर तैयार हो गया है, मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए। तो इस तरह से गाढ़ा सा बैटर तैयार हो गया। अब मैंने देखिए यहाँ पे एक पैन चढ़ाया है, तो ये पैन गर्म हो चुका है। तो इसके अंदर हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और ज़्यादा ऑयल नहीं लगाना है, बहुत कम तेल में अच्छा सा नाश्ता और हेल्दी नाश्ता बन के रेडी हो जाता है। बच्चे जल्दी कद्दू नहीं खाना चाहते तो आप इस तरह से उन्हें pancake बना के दे सकते हैं। तो यहाँ देखिए एक चम्मच से भी कम तेल जो हमने डाला है उसी में ये हमारा अच्छे से फ्राई हो जाएगा। तो ये इस तरह से हमें चार पाँच चम्मच घोल डाल के और इसे फैला लेना है सर्कल के शेप वाला। अब इसे हम ढक देंगे जिससे कद्दू और आलू अच्छे से पक जाए। तो यहाँ देखिए मैं जूम करके दिखा रही हूँ, ये नीचे से हल्का हल्का लाल हो रहा है और ऊपर से देखिए तो ये गीलापन इसका ख़त्म हो गया है। तो मैंने इसे पलट दिया, इस तरह से दबा दे दबा के हमें थोड़ा सा फ्राई कर लेना है और फिर इसे हम ढक देंगे जिससे अंदर का जो कद्दू और आलू है वो अच्छे से पक जाना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे ढक दिया है। अब मैं इसे चेक कर लेती हूँ कि ये किस तरह से बना हुआ है, मैं आपको दिखाती हूँ।
तो देखिए, हमारा यहाँ कितने अच्छे से सिक गया है pancake हमारा जो हमने बनाया है। तो यहाँ पे इसे अच्छे से और दबा लीजिए जिससे थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए। और ये बहुत ही नरम और अच्छा हेल्दी नाश्ता है, बच्चों को ये बहुत पसंद आएगा। रोज़ डेली की रोटी सब्ज़ी बच्चे खा के बोर हो जाते हैं तो आप इस तरह से उन्हें बना के दीजिए। तो अब मैं आपको एक लंच बॉक्स रेडी करके दिखाती हूँ, फुल मील जैसे बच्चों को दिया जाता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने कद्दू का जो हमने pancake बनाया वो और साथ में मैंने पपाया रख लिया है। उसी के साथ में मैं यहाँ पे दे दे रही हूँ तीन अखरोट। अखरोट बच्चों को देना चाहिए जिससे दिमाग तेज़ होता है। और यहाँ पे देखिए मैंने तीन काजू दे दिए हैं और उसी के साथ में मैं एक चॉकलेट भी रख दूँगी। तो यहाँ पे हमारा देखिए लंच बॉक्स एकदम अच्छे से रेडी हो गया है। और इसके साथ में आप सॉस दीजिए उन्हें खाने के लिए। और आप लोग प्लीज़ मतलब आप लोग स्टील के बर्तन का, टिफ़िन का यूज़ कीजिए। मैंने सिर्फ़ वीडियो बनाने के लिए ये डिब्बा लिया है आप लोग को दिखाने के लिए। आप लोग स्टील के बर्तन में ही, बच्चों को टिफ़िन में ही खाना दीजिए। तो यहाँ देखिए मैं सॉस के साथ में इसे सर्व कर लेती हूँ और बच्चों को इस तरह से आप लोग लंच बॉक्स दे सकते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी? और मेरे चैनल पे पूरी प्लेलिस्ट है लंच बॉक्स की तो आपको हेल्प होगी, आप लोग उसे ज़रूर देख सकते हैं। Thank you.